जीव उसी जीवन काल में दंडित हो या आपकी बहन को कदापी स्विकार नहीं आप बस हम सभी को अपने हां भोजन पर आमंत्रित कीजिए अन्य सभी को चाप मुझे पर छोड़ दीजिए नारायन को वचन दिया है इसलिए मुझे ऐसा करना ही होगा स्वामी में मेरे लिक कुछ भी शेष नहीं रखा आपकी पत्नी भूकी है नाथ उत्तर दीजिए मुझे भोजन कौन कराएगा पगला मुखी आपकी अश्टम महावित्य स्वरूप माता मैं इस रूप में संसार में प्रकट होने के पीछ एक बहुत बड़ा कारण क्या है वो कारण त्रेखर जुद कलसा भी हुजय हमारी ही होगी अब संपूर प्रम्हान नेरी मश्थी में होगा